नमस्कार दोस्तों, welcome to today exam. दोस्तों आज है 31 जनवरी 2021। तो आज के इस वीडियो में हम 31 जनवरी 2021 के जो भी मोस्ट इंपोर्टेंट करंट अफेयर्स के सवाल बनते हैं उन सभी सवालों को इस वीडियो में विस्तार से समझेंगे। इसलिए दोस्तों आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और 31 जनवरी के सभी करंट अफेयर्स के सवालों को जरूर याद करें। और दोस्तों इस वीडियो के लास्ट में हमेशा की तरह एक सवाल आपसे भी पूछेंगे जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। इसलिए दोस्तों आप इन सभी सवालों को पहले ज़रूर याद करें। तो दोस्तों देखते हैं आज का पहला सवाल। पहला सवाल है, रिलायंस जियो विश्व स्तर में सबसे मजबूत ब्रांड की सूची में किस स्थान पर रहा है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन डी यानी रिलायंस जियो विश्व स्तर पर सबसे मजबूत ब्रांड की सूची में पांचवें स्थान पर रहा है। किस स्थान पर रहा है रिलायंस जियो? वो रहा है पांचवें स्थान पर, जबकि एप्पल कंपनी है वो पहले स्थान पर रही थी और अमेजॉन और गूगल कंपनी है वो दूसरे स्थान पर रही थी। किस सूची में रहे थे? वो रहे थे विश्व की सबसे मजबूत ब्रांड की सूची में। रिलायंस तो रही थे पांचवें स्थान पर, जबकि पहले स्थान का पूछे तो वो रही थी एप्पल कंपनी और दूसरे और दूसरे स्थान पर रही थी अमेजॉन और गूगल कंपनी। इसी प्रकार अगला दूसरा सवाल है, एसबीआई बैंक के नए प्रबंधन निर्देशन के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन सी यानी स्वामीनाथन जानकीरमन और अश्विनी कुमार तिवारी है, जिनको हाल ही में भारतीय स्टेट बैंक के नए प्रबंधन निर्देशन के रूप में नियुक्त किया गया है। किन्हें किया गया है? स्वामीनाथन जानकीरमन और अश्विनी कुमार तिवारी है, जिनको हाल ही में भारतीय स्टेट बैंक के नए प्रबंधन निर्देशन के रूप में नियुक्त किया गया है। और दोस्तों आपको बता दें कि भारतीय स्टेट बैंक की स्थापना है वो हुई थी 1955 में और वर्तमान में इस बैंक का मुख्यालय कहाँ पर है? वो है मुंबई में। और वर्तमान में भारतीय स्टेट बैंक के अध्यक्ष हैं वो हैं दिनेश कुमार खारा। कौन है वर्तमान में अध्यक्ष? दिनेश कुमार खारा हैं, वो भारतीय स्टेट बैंक के वर्तमान में अध्यक्ष हैं। और हाल ही में स्वामीनाथन जानकीरमन और अश्विनी कुमार तिवारी है, जिनको हाल ही में एसबीआई बैंक के नए प्रबंधन निर्देशन के रूप में नियुक्त किया गया है। इसी प्रकार अगला तीसरा सवाल है, अंटार्कटिका की बर्फ में किस ग्रह का खनिज जैरासाइट पाया गया है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन ए यानी अंटार्कटिका की बर्फ में हाल ही में मंगल ग्रह का खनिज जो जैरासाइट है वो हमारा पाया गया था। कहाँ पर पाया गया था? अंटार्कटिका की बर्फ में। और कौन सा खनिज पाया गया था? वो पाया गया था जैरासाइट खनिज। जैरासाइट खनिज है वो एक पोटेशियम और लोहे का एक सल्फेट अयस्क होता है जिसको जैरासाइट के नाम से जाना जाता है। किसको नाम से जाना जाता है? पोटेशियम और लोहे का एक सल्फेट अयस्क होता है जिसको जैरासाइट के नाम से जाना जाता है।
और दोस्तों आपको बता दें कि पृथ्वी पर पाया गया जैरासाइट है वो पहली बार मंगल ग्रह पर साल 2004 में खोजा गया था। कब खो-, खोजा गया था जैरासाइट को पहली बार? साल 2004 में। और कहां पर खोजा गया था? वो खोजा गया था मंगल ग्रह पर, जो वर्तमान में अंटार्कटिका की बर्फ में भी खोजा गया है। कहां पर खोजा गया था? अंटार्कटिका की बर्फ में। इसी प्रकार अगला सवाल है, भारत का पहला चमड़ा पार्क किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन बी, यानी भारत के उत्तर प्रदेश राज्य के कानपुर जिले में देश का सबसे बड़ा और देश का सबसे पहला चमड़ा पार्क स्थापित करने की घोषणा की है। किस राज्य में? उत्तर प्रदेश राज्य में। अगर किसी शहर का पूछे तो वो कौन सा शहर है? उत्तर प्रदेश का कानपुर शहर है, जिसमें देश का सबसे बड़ा और सबसे पहला चमड़ा पार्क स्थापित किया जाएगा, जिसमें से इस पार्क को स्थापित करने से देश के पचास हजार से अधिक लोगों को रोजगार भी मिलेगा और प्रतिदिन इस पार्क में 20 मिलियन लीटर से ज़्यादा लेदर को ट्रीटमेंट प्लांट के थ्रू तैयार किया जाएगा। कितने मिलियन? 20 मिलियन। और ये कहाँ पर स्थापित किया जा रहा है? उत्तर प्रदेश के कानपुर शहर में। इसी प्रकार अगला सवाल है, भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक में भारत किस स्थान पर रहा है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन ए, यानी ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल द्वारा जारी भ्रष्टाचार धारण सूचकांक 2020 में भारत है वो छियासीवें स्थान पर रहा है। किस स्थान पर रहा है भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक में? 86वें स्थान पर भारत देश रहा है। जबकि दोस्तों आपको बता दें कि 180 देशों में से डेनमार्क और न्यूजीलैंड है वो पहले स्थान पर रहा है। कौन सा देश? न्यूजीलैंड और डेनमार्क देश है वो पहले स्थान पर रहे हैं, जबकि सोमालिया और दक्षिणी सूडान है वो सबसे निचले स्थान पर रहा है। किस सूची में? भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक में भारत रहा था एक सौ छियासी नहीं सॉरी छियासीवें स्थान पर, और डेनमार्क और न्यूजीलैंड है वो हो रहे थे पहले स्थान पर, और सोमालिया और दक्षिण सूडान है वो सबसे निचले स्थान पर रहा था। और ये सूची है वो कुल एक सौ अस्सी देशों की सूची थी। इसी प्रकार अगला सवाल है, गणतंत्र दिवस की परेड में किस राज्य की झांकी को प्रथम पुरस्कार दिया गया है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन डी, यानी उत्तर प्रदेश राज्य की झांकी है जिनको साल 2021 की गणतंत्र दिवस परेड में प्रथम पुरस्कार दिया गया है। और दोस्तों आपको बता दें कि इस गणतंत्र दिवस की परेड में कुल 32 झांकियों ने हिस्सा लिया था, जिसमें से उत्तर प्रदेश की ये वाली झांकी है जिन्होंने प्रथम स्थान हासिल किया था।
इस झांकी में उत्तर प्रदेश की सांस्कृतिक विरासत अयोध्या के विषय पर आधारित झांकी प्रस्तुत की गई, जिसके लिए उनको प्रथम स्थान मिला था। वहीं दोस्तों त्रिपुरा की झांकी है उनको दूसरा स्थान मिला था, जो कि सामाजिक एवं आर्थिक मापदंडों में आत्मनिर्भरता एवं पर्यावरण के अनुकूल परंपरा को बढ़ावा देने देते हुए दर्शाई गई थी, जिनको दूसरा स्थान हासिल किया था। तो हाल ही में गणतंत्र दिवस की परेड में किस राज्य की झांकी ने प्रथम स्थान प्राप्त किया था? वो क्या था? उत्तर प्रदेश की झांकी ने। और दूसरा स्थान पूछे तो वो थी त्रिपुरा राज्य की झांकी। और कुल कितनी झांकियों ने हिस्सा लिया था? वो लिया था बत्तीस झांकियों ने हिस्सा लिया था। इसी प्रकार अगला सवाल है, एम आई इंडिया ने किस अभिनेता के साथ मिलकर शिक्षा हर हाल हाथ पहल की शुरुआत की है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन बी, यानी एम आई इंडिया ने अभिनेता सोनू सूद के साथ मिलकर शिक्षा हर हाथ पहल की शुरुआत की है। किसके साथ मिलकर? सोनू सूद के साथ मिलकर एम आई इंडिया ने शिक्षा हर हाल पहल की शुरुआत की है, जिसका उद्देश्य है गरीब समुदाय को बिना किसी बाधा को शिक्षा हासिल करवाना। किसने की हाल ही में इस शुरुआत, इस पहल की शुरुआत? एम आई इंडिया और भारतीय अभिनेता सोनू सूद ने मिलकर शिक्षा हर हाथ पहल की शुरुआत की है। तो दोस्तों ये थे इकतीस जनवरी 2021 के कुछ मोस्ट इंपोर्टेंट करंट अफेयर्स के सवाल। उम्मीद करता हूँ ये सभी सवाल आपको अच्छे से याद हो गए होंगे। अगर याद हो गए तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल पर पहली बार है तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। और दोस्तों इस वीडियो का पीडीएफ फाइल है वो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है वो आपको हमारे इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं और Daily Current Affairs और अन्य पीडीएफ फाइल भी डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों इस वीडियो का आज अभ्यास सवाल है जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। तो दोस्तों आज का अभ्यास सवाल है, अजमेर मेरवाड़ा राजस्थान में विलय कब हुआ था? तो दोस्तों अजमेर मेरवाड़ा रियासत है वो रा-, राजस्थान में कब विलय हुई थी, उनमें से कौन सा ऑप्शन सही है वो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखकर बताइए।